Jyotish Ratan Kendra channel पर प्रिय साथियों, आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आए हैं आपके सम्मुख आज भी आपका अपना मनपसंद कार्यक्रम लेकर के, जिसका नाम है दैनिक राशिफल। और दैनिक राशिफल से पहले तो देंगे जानकारी आपको चर्चा करने से पहले पंचांग के विषय में, उसके बाद फिर आपसे बात करेंगे दैनिक राशिफल को लेकर के। और जब भी हम दैनिक राशिफल की बात करते हैं, बीच बीच में हम आप सभी को ये बात बताया करते हैं कि क्योंकि ये जो दैनिक राशिफल है, ग्रह गोचर हम कहा करते हैं कि ये उस पर आधारित है। अब क्योंकि ये ग्रह गोचर की स्थिति पर आधारित है, हमारे पास किसी भी इंडिविजुअल्स का कोई वो तो है नहीं horoscope तो जो हम देख करके बताएंगे। ये तो थोड़ा सा समझने वाली बात है, क्योंकि ये एक जनरल रीडिंग है जिससे कि हम संभावनाओं का पता लगा सकते हैं कि ऐसा संभावना बन रही है, आज का दिन आपका ऐसा जा सकता है ग्रह गोचर की स्थिति के आधार पर। लेकिन अगर आप इसको टेकन फॉर ग्रांटेड लेते हैं तो यहाँ पर ये फिर थोड़ा सा मैं कहूँगा कि ये सोच बदलने की आवश्यकता है। ये तो सिर्फ जस्ट एक आइडिया है कि भाई हाँ, हमारा आज का दिन कैसा जा सकता है, इससे थोड़ा मिला जुला या इससे ऊपर या थोड़ा नीचे, ये है। उसके लिए फिर अगर नीचे की ऊपर की बात है तो हम उपाय भी आपको देते हैं, आप उन उपायों को जरूर करें। उपायों को करेंगे तो चीज़ें सही रहेंगी आपके जीवन में डेली बेसिस पे। तो साथियों, सबसे पहले बात करेंगे आपके पंचांग को लेकर के कि जो आज का पंचांग है क्या कहता है। तो मैं बताना चाहता हूं कि ये पंचांग और आपका दैनिक राशिफल दोनों दिनांक 5 अक्टूबर सन 2024 दिन शनिवार विक्रम संवत 2081 के हैं। हिंदी का महीना चल रहा है आश्विन मास, पक्ष चल रहा है शुक्ल पक्ष, तिथि होगी आज तृतीया यानी कि तीज, नक्षत्र रहेगा स्वाति, योग होगा विषकुंभ, करण होगा तैतिल और राशि होगी तुला। और चंद्रमा पूरे दिन तुला राशि में करेंगे संचार, जो उनकी सम राशि है। <clears throat> राहु काल की जो समय अवधि है वह प्रातः नौ बजकर बारह मिनट से लेकर के प्रातः दस बजकर चालीस मिनट तक रहेगी और अभिजीत मुहूर्त की जो शुभ समय अवधि है वह प्रातः ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर बत्तीस मिनट तक रहने वाली है। तो साथियों, ये तो थी पंचांग के विषय में जानकारी। अब आपके साथ करेंगे चर्चा आपके अपने दैनिक राशिफल को लेकर के, जो कि जैसा हमने अभी कहा भी है कि ये पूर्ण रूप से ग्रह गोचर की वर्तमान स्थिति पर आधारित है। आरंभ करेंगे मेष राशि से, यानी कि जिनका एरीज साइन है। तो साथियों, जिनका एरीज साइन बनता है, आज के दिन वैवाहिक सुख आपको पर्याप्त मात्रा में मिलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है किसी प्रकार की। वैवाहिक सुख आपके लिए पूरी तरह से, आप जीवन साथी के प्रति पूरी तरह से एक तरीके से कमिटेड रहेंगे, डेडिकेटेड रहेंगे। जीवन साथी के साथ अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी रहने वाली है आपकी साथियों। और साथियों, आप जो भी कार्य जहां पर भी करेंगे, चाहे आप अपने वर्क प्लेस पे कर रहे हैं या जहां पर भी होंगे, अपनी बुद्धिमत्ता का सदुपयोग भरपूर तरीके से करेंगे और उसका लाभ भी आपको मिलने वाला है मेष राशि के जातकों को। वैसे मैं आपको बता दूं कि जो स्टूडेंट्स हैं उनको अपनी पढ़ाई, जो नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं, चाहे वो हायर एजुकेशन ले रहे हैं, मेष राशि के जो स्टूडेंट्स हैं उनको अपनी अपनी पढ़ाई को लेकर के अधिक गंभीरता दिखानी होगी और अपनी पढ़ाई पर फोकस गंभीरतापूर्वक करना होगा यदि आप चाहते हैं कि आपको अच्छे परिणामों की प्राप्ति हो, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा ग्रहों की स्थिति जो है वो प्रतिकूल हो रही है और पितृदोष का भी निर्माण बना हुआ है, जिसके कारण जो आपके विरोधी हैं वो भी आपको परेशान कर सकते हैं, आपको टेंशन दे सकते हैं। या अगर आप कोई कर्ज आदि लेना चाहते हैं तो अभी आपका ये कार्य नहीं बन पाएगा, क्योंकि यहाँ पर पितृदोष का निर्माण हो रहा है। मान सम्मान में भी कुछ कमी आ सकती है, इसका भी आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए। घर परिवार के सदस्यों के साथ तो अच्छे रिलेशन रहेंगे, विशेष रूप से जो घर के बुजुर्ग हैं उनके साथ। प्रिय साथियों, पराक्रम तो आपका बहुत अच्छा है, पराक्रम तो शुरू से ही मेष राशि के जातकों का भी अच्छा चल रहा है। मेहनत आप कर रहे हैं, मन लगा करके कर रहे हैं और मेहनत का फल भी मीठा होता है, आज नहीं तो कल मिलेगा। लेकिन साथियों, क्योंकि यहाँ पर पितृदोष बन रहा है तो उसके लिए उपाय आपके लिए बहुत आवश्यक हो जाते हैं करना, जिसमें कि एक तो आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें और दुर्गा चालीसा का पाठ। आगे बात करते हैं वृषभ राशि के जो जातक हैं उनके विषय में। तो साथियों, जो वृषभ राशि के जातक हैं, जिनका कि टॉरस साइन बनता है, आपको बताना चाहेंगे कि अब वो समय है आपके लिए कि जब आप अपने, अगर किसी लोन आदि लेने के लिए कोशिशें आपकी चल रही थी, तो अगर अब आप वो कार्यों के लिए अपना कोशिश करते हैं तो आपका ये कार्य बन सकता है। इस बात की बहुत अच्छी संभावना बन रही है। मित्रों की ओर से भी आपको पूरा सहयोग प्राप्त होगा और मित्रों के साथ साथ शत्रु पक्ष शांत रहेगा, विरोधी आपके शांत रहेंगे। मामा मामी पक्ष से भी कोई अच्छा समाचार आपको प्राप्त हो सकता है। रोग भी शांत रहेंगे, स्वास्थ्य अच्छा बना रहेगा आपका। साथियों, दूर दराज की यात्राएं जो करेंगे बड़ी सुखद और बड़ी लाभकारी सिद्ध होंगी। लेकिन स्टूडेंट्स जो हैं वृषभ राशि के, उनके लिए अभी अपनी पढ़ाई को लेकर के समस्याएं हैं, जो नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं उनके लिए विशेष रूप से। तो यहाँ पर जो उपाय हम बताएंगे, थोड़ा सुखों में भी कुछ कमी के संकेत हैं। आपका जो करियर है वो सामान्य रूप से चल रहा है, सामान्य रिजल्ट्स आपको मिलते रहेंगे उसमें, लेकिन आप अपने ज्ञान और अपने टैलेंट का सदुपयोग जितना अधिक करेंगे उतने ही अच्छी सफलता प्राप्त करेंगे अपने कार्यों को पूरा करने में।
भाग्य का सपोर्ट भी आपको तकरीबन तकरीबन 45% के आसपास आज के दिन मिल रहा है। लेकिन आपको एक बात का बहुत ध्यान रखना होगा, और ध्यान इस बात का रखना होगा कि स्ट्रेट फॉरवर्ड होने से बचना है, यानी कि जो बात आपके जुबान पे आ गई आपने सामने वाले को डिलीवर कर दी, तो ये चीज़ जो है आपको अपने लिए नुकसान दे सकती है। तो जो भी बात करें सोच समझ करके करें, क्योंकि उसका अधिक नुकसान आपको ही होगा। तो यहाँ पर ये इस बात की संभावना ज़्यादा है। प्रिय साथियों, वैवाहिक जीवन भी आपका सुखद है। साथियों, आपको उपाय आज के दिन क्या करना चाहिए, तो उपाय के लिए मैं बता रहा हूं, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें और दूसरा उपाय आप चंडी का स्तोत्र का पाठ करें। आगे बात करते हैं मिथुन राशि के जो जातक हैं उनको लेकर के, यानी कि जिनका जेमिनी साइन है। प्रिय साथियों, देखिए, ग्रहों की स्थिति के आधार पर जो चीज़ निकलती है वही हम आपके साथ शेयर करते हैं। अगर ग्रहों की चाल विपरीत दिशा में है तो हम उसको सही दिशा में तो ला, ला नहीं सकते। हम तो सिर्फ उसके उपाय आपको बता सकते हैं कि भाई इस समय जो ग्रहों की चाल है वो थोड़ा विपरीत दिशा में चल रही है, सही दिशा में ना चल के, तो आप अगर ये उपाय करेंगे तो आपको उनसे लाभ होगा, अन्यथा आपको परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो आप जेमिनी साइन के जो जातक हैं, आपसे बताना चाहेंगे कि देखिए, कार्य क्षेत्र जो है आपका, वहीं पर समस्याएं दिख रही हैं। और दूसरा, आप उन समस्याओं को देख करके इरिटेट ना हो। जितना ज़्यादा इरिटेट होंगे उतना काम आपके बिगड़ने के चांसेस और ज़्यादा होंगे। <clears throat> सबसे पहले तो आप अपने आप को अपना माइंड सेट करिए, अपने आप को प्रिपेयर करिए कि भाई ये समस्या आनी है तो मैं समस्या को फेस करने के लिए हूं, चाहे कैसी भी समस्या हो। अगर आप समस्याओं से डरेंगे या डर के भागेंगे तो वो सॉल्यूशन नहीं है। Life is a struggle. हम जीवन में सुखों की कामनाएं करते हैं। कोई भी व्यक्ति ये नहीं चाहता कि जीवन में परेशानियों का सामना करना पड़े या चैलेंजेज आए, लेकिन लाइफ जो है अपने आप में एक चैलेंज है, अपने आप में संघर्ष है। अगर इसको देखा जाए तो सुख कहाँ है? सुखों की तो कल्पना करते करते व्यक्ति निकल जाता है। तो यहाँ पर ये चीज़ें हमें समझनी होंगी और जितना हम ज़्यादा समझ लेंगे इन चीज़ों को अच्छे ढंग से, उतनी ही हमारी समस्याएं कम हो जाएंगी। यदि हम पहले से ही प्रिपेयर रहेंगे अपने लिए कि भाई आज हमें अपने क्रोध को नियंत्रण में रखना है, हमने अपने जो भी कार्य करने बहुत पेशेंस के साथ करने, पेशेंटली करने हैं, हमने किसी के साथ वाद विवाद में नहीं पड़ना, झगड़ों झगड़े में नहीं पड़ना, अगर कहीं कुछ इस तरीके की स्थिति है उससे दूर रहेंगे।
तो जब आप थोड़े उपाय करेंगे, थोड़ा सम, अपने समझ से काम लेंगे तो चीज़ें अपने आप ही ठीक रहेंगी। और भाग्य का साथ तो आपको देखिए क्या है कि मिल रहा है, लेकिन मध्यम तरीके से मिल रहा है। हाँ, पराक्रम में कुछ कमी के संकेत जरूर हैं। पराक्रम तो अभी आपका कम है क्योंकि सूर्य पीड़ित हो गए, पितृदोष बन गया है। और जब पितृदोष बनेगा तो शुभ परिणामों की हम एक्सपेक्टेशन कैसे रख सकते हैं? पितृदोष बहुत बड़ा दोष होता है और इसी के कारण अशुभ परिणामों की जातक को उसके जीवन में प्राप्ति होती है। तो यहाँ पर तो उपाय करने फिर जरूरी हो जाते हैं। और सूर्य जैसा ग्रह जब पीड़ित अवस्था में है तो मान सम्मान की तो अभी सूर्य ग्रहण पड़ा है कल, यानी कि दो तारीख को, दो तारीख की रात को। तो <clears throat> सूर्य ग्रहण क्यों पड़ा है? क्योंकि राहु से पीड़ित है सूर्य इस समय। तो यहाँ पर ये बातें समझनी होंगी, हम ग्रहों की चाल को नहीं बदल सकते। अगर परेशानी हमारे जीवन में है और वो हमको फेस करनी है तो हमको ही फेस करनी है, हमारी जगह कोई दूसरा व्यक्ति फेस करने नहीं आएगा। उसकी अब जीवन में अपनी प्रॉब्लम्स होंगी, वो उनको फेस करेगा। और नौ ग्रह होते हैं साथियों, ये बात हमें समझनी होगी। नौ के नौ ग्रह बुरा फल नहीं देते, नौ के नौ ग्रह अच्छा फल नहीं देते। कोई अच्छा दे, देने के लिए बैठा होता है, कोई विपरीत रिजल्ट देने के लिए बैठा होता है। तो यहाँ पर करियर में कुछ समस्याएं हैं, अपने क्रोध पर भी कंट्रोल रखना है अब मिथुन राशि के जातकों को। लेकिन जहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि जो स्टूडेंट्स हैं, जो नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं, उनके लिए बहुत अच्छे योग बन रहे हैं सफलता प्राप्ति के। मिथुन राशि के जातकों के ही लिए कह रहा हूँ, बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। और धन के लाभ की स्थिति बहुत अच्छी है, धन का लाभ आपको करा रहे हैं ये ग्रह। और धन के लाभ के साथ साथ धन का संचय भी विशेष रूप से, तो धा मतलब आर्थिक तौर पे तो आपकी स्थिति इन ग्रहों ने अच्छी और मेंटेन करके रखेंगे ये। थोड़ा सा वैवाहिक जीवन में जरूर संकट है, तकलीफें हैं, सुखों में कमी है, और एक आपके पराक्रम में और दूसरा आपके करियर में, तो उसका आपको उपाय करना चाहिए। हम आपको बराबर उपाय बता रहे हैं कि देखिए, ओम अंग अंगारकाय नमः, इस मंत्र की एक माला या तीन माला प्रतिदिन कीजिए, आपका क्रोध अपने आप शांत होगा और वैवाहिक जीवन में भी जो परेशानियां हैं उसमें कमी आएगी। और दूसरा आपको क्या करना है, ओम ह्रीम ह्रीम सूर्याय नमः, इस मंत्र की एक माला या तीन माला उपाय तो करने ही पड़ेंगे। तो मेरे प्रिय साथियों, अगर आप उपाय करते हैं और साथ में अगर माँ दुर्गा चालीसा का पाठ भी करेंगे तो, और माँ दुर्गा जी की आरती करेंगे, और अब तो वैसे भी नवरात्रे चल रहे हैं, नवरात्रे आरंभ हो गए, तो आप माता का भी ध्यान कीजिए, माता को याद कीजिए, माता की भक्ति कीजिए, आपके कष्ट दूर होंगे साथियों। शत्रु आपके शांत हैं, शत्रु आपको परेशान नहीं कर रहे हैं, बहुत चीज़ों में आपको फायदा है, लाभ है।
स्वास्थ्य अच्छा रहेगा आपका। <clears throat> तो क्या सारी चीज़ें तो एक साथ अच्छी नहीं हो सकती, जीवन में कुछ अच्छी होंगी तो कुछ नेगेटिव होंगी। आगे बात करते हैं कर्क राशि के जातकों को लेकर के, जिनका कि कैंसर साइन है। तो प्रिय साथियों, मैं बताना चाहता हूं कि कर्क राशि के जो लॉर्ड हैं वो चंद्रमा हैं और चंद्रमा इस समय केंद्र में बैठे हैं अपने समग्रह शुक्र के साथ और अपने मित्र ग्रह बुध के साथ। तो ये एक तीन शुभ ग्रह एक साथ बैठ गए तो सुखों की प्राप्ति करा रहे हैं आपको, सुखों में वृद्धि कराएंगे। कोई आप नया वाहन भी खरीदने की प्लानिंग कर सकते हैं और आपके करियर में भी ये तीनों ग्रह बहुत सहयोग दे रहे हैं। करियर में आपको सफलता प्राप्ति के योग दिला रहे हैं और करियर में आगे बढ़ने के लिए भी ये ग्रह आपको सपोर्ट कर रहे हैं। धन के लाभ की जहां तक बात है तो वो सामान्य रूप से आपको हो रहा है, लेकिन धन का संचय जल्दबाजी में ना करें, कहीं किसी के कहने में आकर के ना करें। अगर करें तो किसी अच्छे एक्सपर्ट से एडवाइस लेकर के ही करें, अन्यथा नुकसान उठा उठाना पड़ सकता है। ये बात का ध्यान रखिएगा। और घर परिवार के सदस्यों के साथ भी थोड़ा तालमेल बैठाने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। <clears throat> वैसे जो नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं कर्क राशि के जो जातक हैं उनको बहुत अच्छे परिणामों की प्राप्ति के योग हैं, मगर जो हायर एजुकेशन ले रहे हैं उनको उपाय करेंगे तो अब कुछ अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। उपाय आपको क्या करना है, उपाय हम आपको बताना चाह रहे हैं कि उपाय आप करें, अर्गला स्तोत्र का पाठ करें नित्य प्रतिदिन। अर्गला स्तोत्र के पाठ करने के साथ साथ सूर्यदेव को तांबे के कलश से, तांबे के पात्र से जल दें, एक चुटकी उसमें रोली जरूर मिलाएं। और वहीं पर जब जल आप देते हैं सूर्यदेव को तो ओम घृणी सूर्याय नमः 108 बार इस मंत्र का भी जाप जरूर करें। आगे बात करते हैं सिंह राशि के जातकों को लेकर के, जिनका लियो साइन बनता है। तो प्रिय साथियों, क्योंकि आप सिंह राशि के जातकों के जो लॉर्ड हैं वो सूर्य हैं और सूर्य इस समय पीड़ित अवस्था में है, क्योंकि अभी 2 तारीख की रात को <clears throat> सूर्य ग्रहण पड़ा है। वो इसीलिए पड़ा है कि सूर्य राहु से पीड़ित है और पितृदोष का निर्माण हो रहा है चार्ट में। अब जब पितृदोष का निर्माण हो रहा है तो यहाँ पर समस्याएं क्या आएंगी? समस्याएं आएंगी घर परिवार के सदस्यों के साथ मिसअंडरस्टैंडिंग, मतभेद, वाद विवाद और जो धन संचय करने की कोई प्लानिंग कर रहे हैं उसमें पूरी तरह से कामयाबी ना मिलना, सक्सेस ना होना, या सही जगह आपका पैसा इन्वेस्ट ना हो पाए। जहां करें ये सोच करके करेंगे कि बहुत अच्छा लाभ होगा, लेकिन पता लगा कि वहां से तो पैसा ही डूब गया या वो नुकसान हो गया पैसे का। तो ऐसी स्थिति बन रही है। वैसे मैं आपसे बताना चाहूँगा कि देखिए, धन का जो लाभ है वो भी सामान्य रूप से आपको हो रहा है, होता रहेगा। धन के आगमन में कमी नहीं रहेगी, लेकिन थोड़ा रुक रुक के आ सकता है, थोड़ी कम मात्रा में आ सकता है, ये जरूर है। दूर दराज की यात्राएं अगर आप करना चाहते हैं या करने की कोई प्लानिंग है, यात्रा सफल होंगी, लाभकारी रहेंगी और शॉर्ट डिस्टेंस जर्नी भी बहुत लाभकारी और सुखद रहेंगी। बहुत छोटे भाई बहनों का भी सहयोग और प्यार आपको बराबर मिलने वाला है। भाग्य का सपोर्ट भी तकरीबन पैंसठ से सत्तर परसेंट आपको आज के दिन मिलेगा और आपका जो सुख सुविधाएं हैं उसमें भी वृद्धि के संकेत हैं। और जो स्टूडेंट्स हैं, नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं, उनको अपनी पढ़ाई से संबंधित परेशानियों का, कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है या आपके रिजल्ट्स प्रभावित हो सकते हैं, लेकिन उसके लिए उपाय करना परम आवश्यक है। उपाय करेंगे और गंभीरता से अपनी पढ़ाई को लेंगे, एजुकेशन पर ध्यान देंगे तो रिजल्ट्स आपके अच्छे आ सकते हैं। लेकिन हायर स्टडीज़ करने वालों के लिए तो बहुत सफलता प्राप्ति के योग हैं अपनी पढ़ाई को लेकर। वैवाहिक जीवन जो है आपका सामान्य रहेगा। प्रिय साथियों, उपाय आपको क्या करना बनता है? <clears throat> तो आज के दिन आपको उपाय ये बनता है कि आप इस मंत्र की जो हम आपको दे रहे हैं, एक माला इस मंत्र की करें, ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम से है गुरुवे नमः। इस मंत्र की एक माला करेंगे तो स्टूडेंट्स को अच्छे रिजल्ट्स की प्राप्ति हो पाएगी। और अगर आप सूर्यदेव की पूजा अर्चना करते हैं, सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं, तो फिर सूर्य चालीसा का पाठ करें, सूर्यदेव की आरती करें, तो आपके मान सम्मान में कमी नहीं होगी। और जो धन है जिसको जो आप सही जगह पर इन्वेस्ट करना चाहते हैं सेव, तो वो भी कर पाएंगे। और घर परिवार के सदस्यों के साथ भी आपके रिलेशनों में सुधार होगा। आगे बात करेंगे कन्या राशि के जो जातक हैं, यानी कि जिनका विर्गो साइन है। तो साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि क्योंकि आपके लगन भाव में ही सूर्य केतु की युति बन रही है, राहु के साथ सूर्य का दृष्टि संबंध बनने से पितृदोष का निर्माण हो गया है, तो कहीं ना कहीं आपको मानसिक तकलीफ, आपके मान सम्मान में कमी, दूर दराज की यात्राएं अगर करने की कोई प्लानिंग है या जाना चाहते हैं तो अभी ना जाएं तो अच्छा है, जब तक ये सूर्य की स्थिति कमज़ोर है, अन्यथा परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, यात्रा सफल नहीं होगी। और उधर आपका जो करियर है, करियर में अगर आपने मेहनत की, परिश्रम किया, जो कि आप करेंगे, क्योंकि परिश्रम करने के लिए ग्रहों का सपोर्ट आपको पूरा मिल रहा है, और अगर जब मिल रहा है तो सपोर्ट आप परिश्रम से पीछे नहीं हटेंगे, और जब परिश्रम करेंगे तो आपको अपने कार्य क्षेत्र में भी पॉजिटिव रिजल्ट्स की प्राप्ति होगी। और आपका व्यवहार सबके साथ, आप बहुत व्यवहार कुशल रहेंगे, बहुत सॉफ्ट स्पोकन रहेंगे, इसके कारण भी लोग आपसे आकर के जुड़ेंगे, लोग आपके व्यवहार को अप्रिशिएट करेंगे।
लेकिन किन्हीं कारणों से आप मानसिक तौर पर परेशान भी रह सकते हैं और विशेष रूप से जो आपका वैवाहिक जीवन है उसको लेकर के थोड़ा तनाव बनता हुआ दिख रहा है। जो नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं स्टूडेंट्स, उनको अपनी पढ़ाई पर बराबर कॉन्टिन्यूसली फोकस करने की आवश्यकता रहेगी और इसी प्रकार जो हायर एजुकेशन ले रहे हैं उनके लिए भी ऐसी ही बात है। उपाय आज के दिन आपको क्या करना है, तो मैं उपाय आपके लिए बता रहा हूं साथियों। उपाय आप क्या करें, तो एक तो आप करना है, जो उपाय मैं आपको दे रहा हूं, ये मंत्र दे रहा हूं, इस मंत्र का 108 बार आपने बड़े शांत ढंग से उच्चारण करना है। मंत्र क्या है? ओम आदित्याय विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात्। ये है मंत्र। इसको 108 बार इसका जप करें आप। और दूसरा जो मंत्र आपको करना है इसके अतिरिक्त, वो करना है ओम राम राहवे नमः। इस मंत्र का आप जाप करें। और यदि आप चाहते हैं कि भाई सभी तरफ से और अच्छे परिणामों की प्राप्ति हो, तो हनुमान चालीसा का पाठ भी नियमित रूप से करें, हनुमान जी की आरती करें। साथियों, आगे बात करेंगे जो हमारे तुला राशि के जातक हैं उनके विषय में। तो साथियों, आज बताना चाहेंगे कि देखिए कितना अच्छा कॉम्बिनेशन है। आपके चेहरे पर प्रसन्नता के भाव रहेंगे, आप तुला राशि के जातकों के बहुत प्रसन्न मुद्रा में रहेंगे और काफ़ी रोमांटिक भी आपकी विचारधारा रहेगी और आप काफ़ी बुद्धिमत्तापूर्ण ढंग से चीज़ों को समझने की और जो भी कार्य आप करेंगे वो भी काफ़ी बुद्धिमत्तापूर्ण ढंग से करेंगे। तो एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है और दिमागी तौर पे बहुत सशक्त रहेंगे और काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में, मैंने जैसा कहा वो तो रहेंगे ही रहेंगे और बहुत ही अच्छा मूड रहेगा आज के दिन आपका, काफ़ी अच्छे मूड में रहेंगे। और वैवाहिक जो जीवन है ये भी आपका बड़ा सुखद है आज के दिन, इसको भी आप एंजॉय करेंगे। लेकिन साथियों, दूसरी ओर मैं बताना चाहता हूं कि जो आपका करियर है, आप करियर को भी अपने एंजॉय करने वाले हैं। आज करियर में भी कुछ अच्छे रिजल्ट्स की प्राप्ति होने जा रही है आपके लिए, मैं ये कह सकता हूं। और बहुत अच्छे सफलता प्राप्ति के और उन्नति के भी योग बन रहे हैं। कोई बड़ी बात नहीं है कि आपको कोई अच्छे उन्नति के अवसर भी प्राप्त हो, इसमें कोई सरप्राइज नहीं है अगर ऐसा हो। बहुत अच्छा राजयोग का निर्माण यहाँ पर हो गया है। भाग्येश, दशमेश और आपके क्या बोलते हैं लग्नेश, ये सब एक साथ बैठ करके आपके तो तरक्की के द्वार खोल दिए इन्होंने चारों तरफ तुला राशि के जातकों के लिए। आज के दिन बहुत अच्छा योग बन रहा है, भाग्य में उन्नति है, आपके कार्य क्षेत्र में भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। आपके जो सीनियर्स हैं वो भी आपसे बहुत प्रसन्न रहेंगे और व्यापार अगर आप कर रहे हैं तो व्यापार में भी काफ़ी अच्छा ग्रोथ आपको होते हुए देखेंगे।
लेकिन बस साथियों, थोड़ा धन के आगमन में, धन का आगमन तो हो रहा है, लेकिन धन के आगमन के साथ खर्च विशेष रूप से है, और खर्च ना हो इधर उधर अनावश्यक रूप से, उसके लिए उपाय जो देंगे वो आप जरूर करें। दूर दराज की यात्राएं करने से जरूर बचिए। अगर आप यात्राओं पर जाते हैं या यात्रा करते हैं दूर दराज की, तो उस या शॉर्ट डिस्टेंस जर्नी भी। अभी तुला राशि के जातकों के लिए हम यात्रा को सजेस्ट नहीं करेंगे, यात्राओं से परेशानी हो सकती है आपको। जो स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स को मैं कहूँगा कि सामान्य से मध्यम रिजल्ट्स आपके आ रहे हैं, चाहे आप हायर एजुकेशन ले रहे हैं चाहे नॉर्मल। साथियों, शत्रुओं से सावधान रहिएगा। शत्रु आपसे जेलसी फील कर सकते हैं, इसलिए वो आपके लिए कुछ परेशानियां खड़ी करने की कोशिश कर सकते हैं, तो उनसे थोड़ा सावधान रहिएगा और मित्रों से भी थोड़ा दूरी बना करके रखिए। अगर आप चाहते हैं कि आपको किसी प्रकार की कोई मानसिक तकलीफ ना हो उनके द्वारा। उपाय आज के दिन आपको क्या करना चाहिए, तो प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा, ओम ह्रीम ह्रीम सूर्याय नमः, इस मंत्र की एक माला या तीन माला जरूर कीजिए साथियों। और दूसरा उपाय है प्रातःकाल उठ करके पक्षियों को बाजरा खिलाइए। ये दो उपाय आप जरूर कीजिए। और अगर अपना पराक्रम अच्छा चाहते हैं कि मेहनत करने का दिल करे, आप मेहनत से आगे बढ़ें, तो फिर मैं आपसे इतना कहूँगा कि फिर आप हनुमान जी की पूजा करें, हनुमान चालीसा का पाठ, हनुमान जी की आरती। आगे बात करते हैं वृश्चिक राशि के जातकों के लिए, जिनका कि स्कॉर्पियो साइन है बनता है। आपके लिए साथियों दूर दराज की यात्राएं बड़ी सुखद हैं, बड़ा आनंद लेंगे अगर आप यात्रा पर निकलते हैं तो। और ये यात्रा आप अपने मित्र के साथ भी कर सकते हैं, जिसके साथ आपका लव अफेयर है या लिव इन रिलेशन में है, उसके साथ भी जा सकते हैं। बहुत एंजॉय करने वाली यात्रा करेंगे आप। इस ये यात्रा आपके लिए काफ़ी एक तरीके से बहुत अच्छी रहने वाली है, इसको एंजॉय करेंगे आप। और पैसे का भी खर्च अधिक करेंगे, खर्चा अधिक होगा आपका, अपने ऊपर भी करेंगे, यात्रा पर भी करेंगे, लेकिन उसका उसको एंजॉय पूरे तरीके से करेंगे, ये मैं कह सकता हूँ। लेकिन आपके करियर में समस्याएं चल रही हैं, आज के दिन भी रहेंगी, और ये समस्याएं अभी फिलहाल हाल फिलहाल कम होती नज़र नहीं आती हैं, कुछ दिनों के लिए अभी रहेंगी। तो उसके लिए उपाय आप जरूर करें। उपाय करेंगे तो आपको उसका लाभ जरूर मिलेगा। भाग्य का सपोर्ट आपको मिलेगा और इस भाग्य के सपोर्ट से इस बात की संभावना है कि कहीं दूर दराज से आपको कुछ अच्छे उन्नति के अवसर प्राप्त हो सकते हैं। लेकिन घर के जो लोग हैं, चाहे बुजुर्ग लोग हैं, चाहे आपके दूसरे मेंबर्स हैं, उनके साथ आपका टेंशन, तनाव, वाद विवाद, इसकी स्थिति यहाँ पर बनती दिख रही है। हालांकि आप अपने ज्ञान के जो चक्षु हैं वो खोलेंगे और उसे खोल करके जितनी समस्याएं हैं बहुत आसानी से हल भी कर लेंगे। बृहस्पति गुरु बृहस्पति आपको पूरा सपोर्ट कर रहे हैं। वैवाहिक जीवन में सुखों में थोड़ी सी कमी है, जीवन साथी के साथ थोड़ा सा आर्गूमेंट्स वगैरह की होने की संभावना ज़्यादा है। और जो नॉर्मल एजुकेशन लेने वाले स्टूडेंट्स हैं उनको अपनी पढ़ाई पर ध्यान देने की आवश्यकता है, अन्यथा रिजल्ट्स आपके बिगड़ सकते हैं। और जो हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैं बताना चाहूँगा कि वो उनको अच्छे परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। साथियों, उपाय आपको क्या करना चाहिए ताकि आपके लिए सब कुछ बहुत अच्छा रहे। सूर्यदेव को तांबे के कलश से एक चुटकी रोली मिला करके आप जल जरूर दें, अगर आप चाहते हैं कि धन का लाभ भी आपको हो और आपके का वर्क प्लेस पे आपके लिए चीज़ें नॉर्मल रहें। सूर्यदेव की पूजा करनी है और गुड़ और आटा दोनों चीज़ गौ माता को खिलाएं अपने भोजन करने से पहले, अगर खिला सकते हैं तो, वरना सूर्यदेव को प्रातःकाल जल तो जरूर दीजिए तांबे के पात्र से। और ओम हिराम ह्रीम ह्रौम से सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप। और दूसरा करना है आपको ओम अंग अंगारकाय नमः, ताकि आपका स्वास्थ्य अच्छा रहे। और एक तीसरा मंत्र और आपको दे रहे हैं ताकि आपकी जो है घर परिवार के सदस्यों के साथ भी अच्छे रिलेशन बने रहें, वो है ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः। बस 10-10 मिनट के हैं ये, 108 108 108 बार करने हैं तीन मंत्र। देखिए फिर आपको कितना अच्छा रिजल्ट आएगा। अब आगे बात करते हैं धनु राशि के जो जातक हैं उनको लेकर के, यानी कि जिनका सेजिटेरियस साइन है। तो जिनका सेजिटेरियस साइन है तो साथियों बताना चाहेंगे आज आपको धन के लाभ में कमी नहीं रहेगी, धन के लाभ के अच्छे मौके मिलेंगे आपको, धन का लाभ आपको प्रचुर मात्रा में रहेगा। मित्रों का सहयोग बहुत अच्छे ढंग से अच्छी मात्रा में मिलेगा, उनके साथ आप कहीं पिकनिक वगैरह पे भी जा सकते हैं, कोई इवेंट वगैरह भी कोई आप अपने उसको मतलब कर सकते हैं, आपके द्वारा कोई इवेंट भी हो सकता है, आप अपने मित्रों पर भी पैसा खर्च कर सकते हैं। और देखिए परेशानियां तो आपके करियर में ज़रूर हैं, मुझे मैं देख पा रहा हूं, लेकिन ये ऐसी परेशानियां हैं कि अगर आपने इन परेशानियों को कायदे से मैनेज किया, आप नर्वस नहीं हुए, परेशान नहीं हुए, इरिटेट ना हो, बहुत पेशेंस के साथ परेशानियों को कि भाई ठीक है परेशानी आ रही है कोई नहीं, काम करते हैं, थोड़ा टाइम लग जाएगा, थोड़ा अपने आप को भी संभालते हुए चीज़ों का परेशानियों को भी फेस करेंगे ना तो रिजल्ट्स बहुत अच्छे आ जाएंगे, ये मैं आपको कहना चाहता हूँ।
थोड़ा पहले अपने आप को संभालना होगा। ये नहीं है कि परेशानी देखा या कोई कोई बड़ा रेस्पॉन्सिबिलिटी आ गई एकदम तो उससे देख करके परेशान हो गए, टेंशन में आ गए, वो काम नहीं करना है। जो भी आ रहा है एक्सेप्ट करिए खुले दिल से, कोई दिक्कत नहीं, आने दो। कोई सीनियर आपको कोई कार्य दे रहे हैं, कोई टिपिकल रेस्पॉन्सिबिलिटी है या कोई मुश्किल काम है, ठीक है, कोई नहीं, करेंगे करेंगे तो रिजल्ट बहुत अच्छे आएंगे। इस बारे में शायद आप नहीं जानते। तो ये जो परेशानी है ना, बाद में आपको फ्रूटफुल रिजल्ट्स में ले जाएगी। <clears throat> ये धनु राशि के लिए बहुत अच्छी बात है। लेकिन हाँ, आपका जो फैमिली मतलब मैरिड लाइफ है, मैरिड लाइफ में तनाव, टेंशन जीवन साथी के साथ, ये इसकी संभावना ज़्यादा है। और आपके अंदर भी क्रोध रहने वाला है और क्रोध पर कंट्रोल आपको करना होगा। साथियों, अपने खान पीन का ध्यान रखिए, अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखिएगा। बुजुर्गों का पूर्ण रूप से आपको सहयोग, आशीर्वाद और प्यार मिलेगा। दूर दराज की यात्राएं करेंगे तो लाभकारी रहेंगी। उपाय आपको बताना चाहते हैं कि उपाय आप क्या करें। एक तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना है और विष्णु सहस्त्र नाम के पाठ के साथ साथ आपको हनुमान स्तोत्र का पाठ भी जरूर कीजिएगा। ये आप कीजिए, इससे आपको लाभ होगा। आगे बात करते हैं मकर राशि के जो जातक हैं, जिनका कि कैप्रिकॉर्न साइन है। प्रिय साथियों, आप मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन बहुत पॉजिटिव है, बल्कि पॉजिटिव कहना भी मेरे लिए बहुत ये छोटे शब्द हैं। करियर के मामले में कह रहे हैं, करियर में आपके लिए चौतरफा सफलता प्राप्ति के योग, उन्नति के योग बहुत अच्छे। तो आपको आपका भाग्य भी साथ देगा आपके कार्य क्षेत्र में। जो भी कार्य आप करेंगे आपको सभी का सहयोग भी प्राप्त होगा, चाहे आपके सीनियर्स हैं, जूनियर्स हैं या कलीग्स हैं, जो भी हैं। हालांकि आप ऐसा महसूस करेंगे, महसूस तो ऐसा होगा कि भाई मेरा लक मुझे सपोर्ट नहीं कर रहा, मेरा भाग्य मेरे साथ नहीं दे रहा है, लेकिन फाइनली जब रिजल्ट सामने आएगा तब आप सोचने के लिए मजबूर हो जाएंगे कि लगता तो ऐसा था लेकिन रिजल्ट तो बहुत अच्छा आ गया। लेकिन भाग्य और अधिक मात्रा में आपका साथ दे, उसके लिए भी हम आपको उपाय देंगे और घर के बुजुर्गों का भी आपको आशीर्वाद मिले तो उसके लिए हम आपको कुछ अच्छे उपाय भी देंगे, आसान उपाय वो आप करें। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा आपका। दूर दराज की यात्राएं करने से बचिएगा, वरना परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। मित्रों का सहयोग प्राप्त करेंगे, धन का लाभ प्राप्त होगा, धन का लाभ होगा और पैसा भी अपना जो है, जो आपका इनकम है वो भी सही जगह पर आप सेव कर पाएंगे।
और सुखों की भी प्राप्ति होगी। लेकिन पराक्रम में थोड़ी सी कमी के संकेत हैं। एनर्जी लेवल डाउन का मतलब यह है कि कई बार क्या होता है कि कार्य करने का मन नहीं होता, काम करने का दिल नहीं होता, तो आराम करने की इच्छा होती है। तो ऐसे ही कुछ भावनाएं रहेंगी आपकी। ऐसा नहीं है कि आपको शारीरिक रोग, तो वो तो हमने कह ही दिया कि स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य अच्छा होते हुए भी मानसिक तौर पे आप मेहनत करने के लिए तैयार नहीं होंगे। ये स्थिति और ये है पितृदोष के कारण, सूर्य राहु की दृष्टि के कारण। तो उसका उपाय आपको दे रहे हैं। देखिए, जहां तक आपकी मैरिड लाइफ है, मैरिड लाइफ अच्छी रहेगी। मैरिड लाइफ में मुझे किसी प्रकार की कोई दिक्कत नज़र नहीं आती और पार्टनरशिप में भी कोई काम कर रहे हैं तो उसमें भी लाभ है। नॉर्मल एजुकेशन लेने वाले स्टूडेंट्स जो हैं उनको सामान्य परिणामों की प्राप्ति के योग हैं, लेकिन जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं, उपाय जो बता रहे हैं बहुत ज़रूरी है आपके लिए। उपाय करें तो आपको सामान्य परिणाम प्राप्त होंगे। और उपाय आपको क्या करना है, सूर्य चालीसा का पाठ करना है, सूर्यदेव की आरती करनी है और दूसरा आपको जो करना है चंडी का स्तोत्र का पाठ। अब बात करेंगे कुंभ राशि के जातकों को लेकर के। आपका आज के दिन भाग्य भरपूर साथ दे रहा है। हायर स्टडीज करने वाले स्टूडेंट्स को बहुत अच्छे परिणामों की प्राप्ति के योग हैं। दूसरी ओर जो नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं, जितना पढ़ेंगे तब जाकर के कुछ अच्छे परिणाम ला सकते हैं आप, अधिक मेहनत करने के उपरांत। तो मेहनत अगर आपकी कम रह गई तो रिजल्ट्स भी नीचे आ जाएंगे। और कार्य क्षेत्र में, वर्क प्लेस में परफॉर्मेंस की आपकी बहुत तारीफ की जाएगी आपके सीनियर्स के द्वारा, और आगे बढ़ने के भी काफ़ी अच्छे चांसेस बनेंगे आगे उन्नति के। हालांकि आपको बीच-बीच में ऐसा अनुभव जरूर होगा कि भाई लगता नहीं, मेहनत तो कर रहे हैं, देखो बाकी क्या होता है, एक ही कंफ्यूजन तो रहेगा दिमाग में। लेकिन चीज़ें जितनी भी आपके आसपास जो वातावरण है वो बहुत अच्छा रहेगा, उससे आपकी हौसला वृद्धि होगी, हौसला अफजाई होगी। हाँ, मित्रों के सहयोग में कमी है और जो धन का लाभ है वो सीमित मात्रा में है, रुक रुक कर भी हो सकता है, उसमें कमी भी आ सकती है। और जो आपके थॉट्स हैं उनको पॉजिटिव रखने की आवश्यकता है। जो आपका वैवाहिक जीवन है उसमें थोड़ा सा कलेश भी है और थोड़े सुखों में कमी भी है। अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखिएगा, अपने जीवन साथी के भी स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। उपाय आज के दिन आपको क्या करना है, दुर्गा सप्तश्लोकी माता का स्तोत्रम का पाठ करिएगा, पहला उपाय। और दूसरा उपाय आपको करना है आदित्य हृदय स्तोत्र का, चाहे दस ही मिनट करें, पाठ जरूर करें।
आगे बात करते हैं मीन राशि के जो हमारे जातक हैं, जिनका कि पाइसिस साइन है। तो साथियों, आपको बताना चाहेंगे कि जो आप हमारे मीन राशि के जातक हैं, आपके घर के बड़े बुजुर्ग पूरे तरीके से तरीके से आपके ऊपर मेहरबान रहने वाले हैं, हर तरीके से। और घर के दूसरे जो सदस्य हैं उनके साथ भी बहुत अच्छा आपका व्यवहार, तालमेल, कोऑपरेशन सब कुछ बहुत अच्छा रहने वाला है। और भाग्य का भी सपोर्ट बहुत अच्छा मिलेगा। हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स भी बहुत अच्छी पढ़ाई कर पाएंगे अपनी। नॉर्मल एजुकेशन वाले भी अच्छा रिजल्ट निकाल लेके निकाल ले जाएंगे। लेकिन थोड़ा सा दिक्कत कहाँ है? करियर में है। करियर में प्रॉब्लम ना हो उसके लिए उपाय बताएंगे। वैवाहिक जीवन में जो आपका जीवन साथी है उसको हेल्थ के कुछ इश्यूज बन सकते हैं और आपके उनके जो रिलेशन है उसमें भी थोड़ी कमी के संकेत है, रिलेशनशिप थोड़ी प्रभावित हो रही है और आपका पराक्रम में भी कमी। तो अब क्या करें कि पराक्रम भी ठीक हो, वैवाहिक जीवन भी सही हो और आपके जो कार्य क्षेत्र है वहां पर भी पॉजिटिव रिजल्ट्स देखने को मिले। धन का लाभ सामान्य रूप से होता रहेगा। तो सबसे पहला उपाय आज के दिन आपको ये करना है कि प्रातःकाल स्नान करने वाले जल में केसर मिला करके स्नान करें और केसर का तिलक अपने माथे पर, जिह्वा पर और नाभि पर करें। इससे आपके पराक्रम में वृद्धि होगी और आपका कार्य क्षेत्र में भी रिजल्ट्स आपके अनुकूल आएंगे। दूसरा उपाय साथियों, दूसरा उपाय प्रातःकाल उठ करके अपने पिता के पांव जरूर छुएं, उनका आशीर्वाद लें, ये आप करें। और आपका हनुमान जी की पूजा करना भी आपके लिए काफी, मैं समझता हूं, आवश्यक है, क्योंकि अगर प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई कार्य आप कर रहे हैं, खरीदने बेचने से संबंधित, उसमें विवाद पैदा हो सकता है, तो हनुमान जी की पूजा जरूर करें। तो ये उपाय आप करेंगे तो आपको अच्छा लाभ मिलेगा। प्रिय साथियों, ये था आप सभी बारह राशियों के जो जातक हैं उनका दैनिक राशिफल। और हमने इस दैनिक राशिफल के माध्यम से आप सभी को ये बताने की कोशिश की है कि आज का दिन आपका कैसा रहेगा। उप-, <clears throat> उपाय अगर आप करते हैं तो उपायों से आप अपने दिन को और बेहतर बना सकते हैं। साथियों, अब हम अपने इस कार्यक्रम का यहीं पर समापन करेंगे और अपनी वाणी को देंगे विराम। और चलते चलते आपसे कहेंगे कि अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक जरूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें, अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो शेयर करें दूसरे लोगों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ ले सकें। और यदि आप चाहते हैं कि आपको हमारा एस्ट्रोलॉजी पर जो भी तैयार होता है वीडियो आप तक पहुंच पाए विद नोटिफिकेशंस समय रहते, तो फिर आप बिना देर किए हुए बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। तो साथियों, इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।